हेलो नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel sandeep Dubey cgpsc में। आज हम लोग छत्तीसगढ़ के भूगोल के सेकेंड पार्ट को कंप्लीट करने जा रहे हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। चूंकि आपको पता है कि 12 फरवरी को एग्जाम का डेट आ चुका है, आरक्षण रोस्टर 1 से 2 दिन में क्लियर हो जाएगा। मैं current affair, Chhattisgarh current affair, in fact Bharat और छत्तीसगढ़ प्लस रिजर्वेशन के मुद्दे में थोड़ा कुछ दिन बाद ये वीडियो जरूर लाऊंगा, देख लीजिएगा नौवीं अनुसूची क्या है। अच्छा, अगर ये जो रोस्टर तैयार हो जाता है तो आपका एग्जाम तो होना तय है, और 1 तारीख से 20 तारीख तक एग्जाम फॉर्म डलना है। 3 दिन का आपको त्रुटि सुधार दिया जाएगा, तो आप कृपया करके जितना जल्दी हो सके इसको आप फिल, फुलफिल कर लीजिए। सीधा अपने प्रश्न में आते हैं, देखते हैं। छत्तीसगढ़ का बेसिन मुख्य, मुख्य रूप से कड़प्पा शैल से निर्मित है, कथन सही है। छत्तीसगढ़ में विस्तृत कड़प्पा शैल में मुख्य रूप चूना पत्थर पाया जाता है, ये भी सही है। तो इसका answer क्या है, 1 और 2 दोनों सही, तो कथन नंबर 2 1 दोनों सत्य है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। देवगढ़ की पहाड़ी छत्तीसगढ़ राज्य के किस भौगोलिक प्रदेश के अंतर्गत आती है? दंडकारण्य, छत्तीसगढ़ बेसिन, मैकल श्रेणी, या इनमें से कोई नहीं। अच्छा, इसका answer जानने से पहले ना एक हम मैप देखते हैं, उसमें समझते हैं कि वास्तविक रूप से छत्तीसगढ़ में जितनी भी पहाड़ियां हैं, पठार हैं, वो कहाँ कहाँ विस्तृत है। ये है हमारा प्यारा छत्तीसगढ़। अब छत्तीसगढ़ के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण पठारों को देखेंगे, समझेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। ओके, देखिए ये हमारा उत्तर वाला क्षेत्र हो गया, जिसको पूर्वी बघेलखंड का पठार और जशपुर सामरी पाट प्रदेश कहते हैं। तो यहाँ पर पूर्वी बघेलखंड के पठार में ना चांद बखार, देवगढ़ की पहाड़ी, ठीक, तो देवगढ़ की चोटी दिखेगा एक वन जीरो थ्री थ्री, इसको समझ लें, जो यही से संबंधित प्रश्न है। कैमूर पर्वत श्रृंखला कोरिया में फैला हुआ है, यहाँ पर यहीं पर सीता लेखनी गुफा है। ओके, अब पेंड्रा ये वाला क्षेत्र जब देखते हैं ना, जशपुर सामरी पाट प्रदेश, तो ये हमारा सामरी पाट प्रदेश, नीचे में जमीर पाट प्रदेश, फिर लहसुन, फिर जारंग, और यही वाला क्षेत्र को जशपुर पाट प्रदेश कहा जाता है। नीचे देख लो आप पंडरा पाट, मैन पाट और रामगढ़ की पहाड़ी। तो रामगढ़ की पहाड़ी में दो प्रमुख गुफाओं को देख लेना, एक सीता बेंगरा और एक जोगी मारा। सीता बेंगरा जहाँ सीता माता, राम और श्री लक्ष्मण जी निवास किए थे, और जोगी मारा जहाँ अशोक की लिपियां का मुद्रण मिलता है, भाषा पाली, लिपि प्राकृत। देखो यहाँ पर से कोरबा वाला क्षेत्र है, तो ये चूरी मातरिंगा की पहाड़ी, ये पेंड्रा पाट वाला क्षेत्र है, गौरेला पेंड्रा मरवाही, पालमागढ़ की चोटी 180 और कोरबा ये लाफागढ़ 148, पेंड्रा पाट वाला क्षेत्र है, ठीक है। बीच में छत्तीसगढ़ का मैदान, ज़्यादा पर्वत नहीं मिलेगा। यहीं नीचे में ना शिशुपाल पर्वत है महासमुंद के आसपास, ठीक है। यहाँ बस ये वाला जो मैकल श्रेणी है, उसमें मैकल श्रेणी में आपको दिखेगा, नीचे से अगर जाएंगे आप तो ये प्रज्ञागिरी की पहाड़ी राजनांदगांव में, हाँ, ये दल्ली राजहरा बालोद में, बदरगढ़ 1170 कवर्धा में, है ना, और कंदावनी की पहाड़ी कवर्धा में, ओके। रदन की पहाड़ी जहाँ लात नदी की उद्गम होती है, और सोन, सोनबेरा की पहाड़ी यहाँ पर दिखेगा। सिहावा पर्वत जो धमतरी में है, जहाँ से महानदी का उद्गम होता है। कुल लंबाई टोटल अगर मैं बात करूँ लंबाई तो आठ अंठावन, जबकि छत्तीसगढ़ में दो छियासी। तो अपवाह की दृष्टि से सबसे बड़ा नदी तंत्र, नदी अपवाह तंत्र यहाँ पर केसकाल घाटी है, बारह मोड़ है, है ना, रावघाट की पहाड़ी, अबूझमाड़ की पहाड़ी, और यहाँ पर छत्तीसगढ़ में जो दंडकारण्य क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी है ना, नंदी राजहरा बारह दस, यहाँ देखने मिलेगा। ये बस्तर का मैदान है। तो कुल मिला के इसको आप समझ सकते हैं, ठीक। तो प्राकृतिक प्रदेश के आधार पर छत्तीसगढ़ को चार भागों में बांटा गया है, पूर्वी बघेलखंड का जशपुर, सामरी पाट प्रदेश, महानदी बेसिन और दंडकारण्य क्षेत्र, है ना। और सबसे अगर इस मैप से देखेंगे, थोड़ा इसको और जूम आउट कर लेते हैं, देखना गौरलाटा छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंची चोटी सामरी पाट प्रदेश में, मैन पाट बारह बावन, ग्यारह बावन, धारी डोंगरी आठ नवासी, आठ निन्यानवे, नंदीराज बारह दस, बदरगढ़ ग्यारह छिहत्तर और देवगढ़ की पहाड़ी। तो अब अपने प्रश्न में आते हैं। तो आप बताइए देवगढ़ की पहाड़ी क्या छत्तीसगढ़ में दंडकारण्य में है कि छत्तीसगढ़ के बेसिन में है कि मैकाल श्रेणी में है? तो इसका answer क्या आएगा, इनमें से कोई नहीं, ये कोरिया वाले क्षेत्र में है, ठीक है। तो देवगढ़ चांद बखार की पहाड़ी में, तो इसका answer क्या आएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न, क्वेश्चन ऐसा है, बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। छत्तीसगढ़ का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है एक दशमलव पैंतीस लाख वर्ग किलोमीटर है। हाँ, ये बोल सकते हैं एक लाख पैंतीस हजार एक सौ कहीं बयानवे दिखेगा, कहीं चौरानवे दिखेगा, कहीं इक्यानवे दिखेगा, तो ये तो सही है। वर्तमान में छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जिला राजनांदगांव है। चूंकि राजनांदगांव को तीन भागों में डिवाइड कर दिया गया है तो सबसे बड़ा तो जिला नहीं हो सकता। ऊपर में नीचे में अम्बागढ़, ऊपर में खैरागढ़ और ये राजनांदगांव। तो कुल मिला कि दूसरा कथन गलत है। तो ये सबसे बड़ा जिला भी वर्तमान में किसे बताया गया चिप्स द्वारा? कोरबा। तो इसका answer क्या आएगा, ऑप्शन नंबर एक सही है, दो गलत है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा कथन सही है, सुमेलित करना है। छत्तीसगढ़ का सर्वाधिक भौगोलिक क्षेत्र पठार के अंतर्गत आता है। हाँ, ये सही है। छत्तीसगढ़ का मैदान मुख्यतः निर्मित है गोंडवाना से, तो ये गलत है क्योंकि ये कड़प्पा से निर्मित है। और छत्तीसगढ़ का दंडकारण्य पठार का क्षेत्रफल सोन बेसिन है, सोन नहीं, इंदिरा घाट, इंदिरा नदी मतलब गोदावरी नदी बेसिन। तो कुल मिला के ये भी गलत। सोन बेसिन कहाँ मिलेगा आपको? ये जशपुर सामरी पाट प्रदेश के क्षेत्रफल के अंतर्गत। तो बी और सी गलत है, ए सही है। तो अगर सही पूछा तो इसका answer आएगा ए, और गलत पूछता तो क्या था, बी और सी, दोनों को आप तैयार रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, छत्तीसगढ़ की अंतिम सीमा सुकमा जिला है। हाँ, बोल सकते हैं अंतिम सीमा सुकमा जिला है, कोंटा तहसील, तो ये कथन सही है। और बलरामपुर सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करता है, तो ये ये अगर ऐसा कथन बोले ना तो ये भी सही है, क्योंकि बलरामपुर तीन जी तीन राज्यों को टच करता है। कौन कौन सा? पहला उत्तर प्रदेश, झारखंड और मध्य प्रदेश। चूंकि अगर ये बलरामपुर, इसके साथ एक और जिला याद रखना सुकमा, ये भी तीन राज्यों को टच करता है, आंध्रा, तेलंगाना और उड़ीसा। तो कुल मिला के ये दोनों कथन सत्य होंगे। तो इसका answer क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए, दोनों कथन सत्य है। अगला प्रश्न देखते हैं, पहाड़ियां दिए हैं और जिला तो सुमेलित करना है। सीता लेखनी पहाड़ी है ना, तो सीता लेखनी पहाड़ी आपको मिलेगा सूरजपुर में, ऑप्शन नंबर दो, सॉरी एक का दो। मांझी डोगरी, मांझी डोगरी मिलेगा आपको, मांझी डोगरी को थोड़ा रोकते हैं। शिशुपाल, शिशुपाल मिलेगा आपको महासमुंद में, तो एक का एक का दो और सी का एक दो तीन, ठीक है। आरी डोंगरी कांकेर में, ओके, सीता लेखनी फिर से बता दूं, सूरजपुर, मांझी डोंगरी आपको बस्तर में, शिशुपाल महासमुंद में और आरी डोंगरी कांकेर में। तो इसका answer क्या आएगा? दो, चार, एक और तीन, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ के किन तहसीलों में मैकल श्रेणी का विस्तार है? तो अगर बता दूं, ये हमारा प्यारा छत्तीसगढ़ है, सीधा हम लोग छत्तीसगढ़ के ऑफिशियली मैप में पहुंचते हैं। देखिए ये रहा हमारा प्यारा छत्तीसगढ़, ये हमारा मैकल श्रेणी। इसको थोड़ा जूम आउट करेंगे तो आपको समझ आएगा कि देखिए यहाँ पर अगर मैं राजनांदगांव बोल रहा हूँ ना, तो ऊपर में कौन सा है? खैरागढ़, थोड़ा सा राजनांदगांव जिला यहाँ पर है। फिर ये कौन सा है? ये आपको मिल जाएगा कवर्धा। फिर आ, अच्छा इसको देखिए, ये हमारा राजनांदगांव वाला क्षेत्र रहा, ये खैरागढ़ क्षेत्र जो नया जिला है खैरागढ़, है ना, और उसके ऊपर आप कवर्धा देख लेंगे। थोड़ा ऊपर अगर जाएंगे तो यहाँ पर आपको मुंगेली दिखेगा। तो कुल मिला के इसका विस्तार तो यार राजनांदगांव जिले से मुंगेली वाले क्षेत्र में है ना, बिलासपुर तक भी पहुंचता है ये, ठीक। लेकिन क्या यहाँ पर जो दिख रहा है अंबागढ़ चौकी, उसमें विस्तार है? तो जब जूम आउट करके ध्यान से देखेंगे ना तो नहीं है। तो इस प्रश्न के बिहाफ में तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए ना कवर्धा, बिल्कुल अंबागढ़ चौकी है क्या? जूम आउट करेंगे तो नहीं दिखेगा। तो कवर्धा में तो है, मुंगेली में भी है और लोरमी में भी है, अंबागढ़ चौकी में नहीं है। तो जहां जहां दो दिखे उसको डिलीट कर दो, पहला कट जाएगा, दूसरा कट जाएगा, तीसरा कट जाएगा। तो answer क्या है? Option number D. अब यहां तक भी प्रश्न पूछा जाएगा क्योंकि नया जिले जिले बनने के बाद क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा इंक्रीज होगा और मैप बेसिस क्वेश्चन ज़्यादा होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, कथन बताना है। छत्तीसगढ़ में मध्य पहाड़िया पाट है, ठीक। दक्षिण छत्तीसगढ़ को कोटरी बेसिन कहा जाता है और मैकल श्रेणियां विंध्य पर्वत का भाग है। अभी पूरा कथन जब स्पष्ट रूप से पढ़ेंगे तो छत्तीसगढ़ का मध्य जो पहाड़ी या पाट प्रदेश है, तो ये तो गलत है क्योंकि ये उत्तर वाला क्षेत्र है। पहला चीज तो दक्षिण छत्तीसगढ़ को कोटरी बेसिन कहा जाता है, तो दक्षिण छत्तीसगढ़ को तो गोदावरी नदी बेसिन कहा जाता है ना, तो कोटरी बेसिन तो ऑलरेडी देखो कोटरी बेसिन तो ऑलरेडी जैसे मान लो राजनांदगांव के अंबागढ़ क्षेत्र से उसका उद्गम होता है और ये कहीं ना कहीं इंद्रावती में जाके मिल जाता है, तो ये उसका बेसिन का निर्माण नहीं करता। ये सबसे बड़ा नदी है, सहायक नदी एक्सेप्टेड, बट ये बेसिन नहीं है। तो दूसरा कथन भी गलत। मैकल श्रेणियां मुख्यतः विंध्य पर्वत से बना है, इसका बताइए आप। अच्छा देखना, अगर मैं यहाँ पर छत्तीसगढ़ बनाता हूँ, ये उत्तर वाला क्षेत्र है, तो यहाँ पर देवगढ़ चांद बखार की पहाड़ी है और यहाँ पर क्या है, आ, रामगढ़ की पहाड़ी। तो रामगढ़ की पहाड़ी का जो हिस्सा है वो किसका हिस्सा है? सतपुड़ा का। और ये जो हो जाएगा विंध्याचल का, तो ये तो ऊपर हो गया, ये हो गया सतपुड़ा, और यहाँ पर मैकल श्रेणी है। तो क्या मैकल श्रेणी विंध्याचल का पार्ट है? नहीं, ये तो सतपुड़ा का ही पार्ट है ना। तो कुल मिला के पहला, दूसरा, तीसरा तीनों गलत है। तो इसका answer क्या आएगा? तीनों उपरोक्त में से कोई सही नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन आपको देखने मिलेगा और आपकी ये समझ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न देखते हैं, बस्तर के पठार को निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऊंचाई, मतलब बताना बस्तर की पठार की सबसे अधिक ऊंचाई कौन सी है?
बस्तर के पठार का सबसे ऊंचा, सबसे ऊंचा ऊंचाई में स्थित चोटी अभुजमाड़ है। हाइट कितना है आपको ध्यान में रखना है, एक हजार छिहत्तर मीटर, एक हजार छिहत्तर मीटर पहला चीज। दूसरा, बीजापुर अपलैंड कहाँ मिलेगा? बीजापुर में। गोलापल्ली पठार कहाँ मिलेगा? तो ये मिलेगा आपको सुकमा में, सुकमा नोट करके रख लेना। और नाडापल्ली बीजापुर में। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है, आप इसको लिख के ही रख लेना भाई। अगला, इस राज्य में जो स्थित चंवर ढाल है वो निम्नलिखित में से एक से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आता है। कौन से वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसको भी देखते हैं। देखिए उसको थोड़ा थोड़ा छत्तीसगढ़ में जो वर्षा का वितरण है ना उसको थोड़ा डिटेल करने की कोशिश करते हैं। वर्षा का वितरण छत्तीसगढ़ में चार प्रकार से होता है। पहला अधिकतम वर्षा, अधिकतम वर्षा पहला चीज तो ठीक। दूसरा अधिक वर्षा, अधिकतम, ठीक। दूसरा अधिक वर्षा, तीसरा मध्य वर्षा, और लास्ट क्या रहेगा? न्यूनतम वर्षा, न्यूनतम वर्षा। अधिकतम वर्षा मतलब जहां पर 1500 मिलीलीटर से ज्यादा वर्षा हो, अधिकतम वर्षा, जिसके अंतर्गत देवगढ़ की पठारी, देवगढ़ वाला क्षेत्र, जसपुर वाला क्षेत्र, इब नदी वाला क्षेत्र, और याद रखना चंवर ढाल जो रायगढ़ बेसिन के अंतर्गत फैला हुआ है, चंवर ढाल इसी के अंतर्गत आता है ये, और दंडकारण्य वाला क्षेत्र। तो कुल मिला के ये क्षेत्र जो है अधिकतम वर्षा वाला क्षेत्र है। दूसरा अधिक वर्षा वाला क्षेत्र जहां 1400 से 1500 के मिलीमीटर के बीच वर्षा होती है। ये जो ना आपको जैसे दंडकारण्य का उत्तरी रायपुर वाला क्षेत्र, हसदेव नदी घाटी, ये सब आ जाएगा। मध्य वाला, मध्य वर्षा तेरह सौ से तेरह सौ से चौदह सौ मिलीलीटर, जो कोरिया वाला संभाग नहीं, जो ऊपर आप देख लो उत्तर कोरिया, सरगुजा वगैरह, तो ये वाला क्षेत्र आ जाएगा। और न्यूनतम मैकाल पर्वत श्रेणी और जितने वृष्टि छाया प्रदेश है ना, कवर्धा, राजनांदगांव, तो इस प्रकार से इसको डिवाइड किया गया है। तो कम से कम इसका नाम आपको ध्यान में रखना है। चंवर ढाल कहाँ मिलेगा आपको? ये मिलने वाला है आ, उत्तर रायगढ़ बेसिन में। तो इसका answer क्या आएगा? अधिकतम वर्षा वाला क्षेत्र, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में कौन सा पर्वत छत्तीसगढ़ से घिरा हुआ है? अब इसका answer आपको बताना है। ऑप्शन दिया है मैकल, सिहावा, रामगिरी, शिशुपाल। तो कहीं ना कहीं मैकल पश्चिम को कवर करता है, ठीक है, सिहावा दक्षिण को कवर करेगा, रामगिरी ऊपर को कवर करेगा, और शिशुपाल पश्चिम को कवर, पूर्व को। देखो शिशुपाल पूर्व, मैकल पश्चिम, सिहावा दक्षिण और रामगिरी उत्तर। तो कुल मिला के चारों ऑप्शन होगा ना, तो इसका answer क्या आएगा? एक दो तीन चार, ऑप्शन नंबर डी। कथन और कारण संबंधित प्रश्न है। स्पेशली ये क्वेश्चन मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए छत्तीसगढ़ की उत्तरी भाग कर्क रेखा से गुजरती है। हाँ ये सही है, छत्तीसगढ़ में कर्क रेखा चार राज्यों से वर्तमान में गुजरती है। पहला पहला बताइए जो नया जिला बना है, भरतपुर जनकपुर वाला क्षेत्र पहला, दूसरा कोरिया, फिर सूरजपुर, फिर बलरामपुर, तो चार जिलों से, तो ये तो सही है। छत्तीसगढ़ की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है, तो ये भी सही है। तो कथन, दोनों कथन सही है और एक दो का स्पष्टीकरण करता है, तो इसका answer क्या है? Option number A. अगला प्रश्न देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में मानसून के संदर्भ में कुछ कथन दिया है, बताना कौन सा सही है। 21 मार्च के पश्चात सूर्य की स्थिति उत्तरायण होने लगता है, तो ये सही है। 21 जून के पश्चात सूर्य कर्क रेखा के भूमध्य रेखा पर, कर्क रेखा से भूमध्य रेखा की ओर चलता है, ये भी सही है। अच्छा, अगर मैं बात करूं, मान लीजिए हमारा ग्लोब है, ये थोड़ा छोटा करते हैं, ये हमारा भूमध्य रेखा है, ठीक है, यहाँ पर कर्क रेखा है, यहाँ पर मकर रेखा है। कर्क रेखा तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री, हाँ नहीं जीरो डिग्री। तो ये बोल रहा है कि इक्कीस मार्च के पश्चात सूर्य उत्तरायण होना प्रारंभ कर देता है। तो 21, ये तो उत्तर वाला क्षेत्र हो गया, दक्षिण वाला क्षेत्र हो गया, ठीक। तो जब 21 मार्च का डेट आता है ना, तो सूर्य भूमध्य रेखा से, मतलब मकर रेखा से होते हुए भूमध्य रेखा से ऊपर की ओर जाता है, तो उत्तरायण होता है। तो ये कथन तो सत्य है। 21 जून के पश्चात सूर्य कर्क रेखा से भूमध्य में आता है, तो सूर्य कर्क रेखा से भूमध्य में आता है, इसी कारण वर्षा होती है, तो ये भी कथन सत्य है। तो कुल मिला के ऐसे समझ सकते हैं। और 23 सितंबर के पश्चात सूर्य मध्य रेखा से दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा में पहुंचता है। तो ये जो 23 सितंबर का डेट है ना, ये गलत है। तो ये आपको यहाँ पर कमेंट सेक्शन करके बताना है कि कौन सा डेट है। तो एक और दो सही है और तीसरा गलत है। तो ये डेट आपको बताना है कि भूमध्य जो सूर्य जो है दक्षिण गोलार्ध में मकर रेखा की ओर कब गमन करता है। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। कथन दिया हुआ है छत्तीसगढ़ की जलवायु को तीन भागों में विभक्त किया गया है, पहला चीज तो। और छत्तीसगढ़ में शीतकालीन वर्षा पश्चिमी विक्षोभ द्वारा होती है। थोड़ा कोशिश करते हैं इसको समझने का। जैसे मान लो छत्तीसगढ़, ये हमारा भूमध्य है, है ना, ये उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, ठीक, ये भूमध्य रेखा है बीचों बीच। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, ये वाला है कर्क रेखा, नीचे हो गया मकर रेखा। जो ये वाला हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, ये होता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। और अगर इसको थोड़ा और डिटेल करें ना, तो ये वाला जो हिस्सा है ना, सॉरी हाँ, ये वाला जो हिस्सा है नीचे वाला, ये वाला, तो इसको बोला जाता है आपका उत्तरी शीतोष्ण कटिबंधनी और दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंधी। तो कुल मिला के हमारा जो छत्तीसगढ़ की स्थिति तो यही है, यही वाले क्षेत्र में स्थित है। तो छत्तीसगढ़ का मानसूनी क्या उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु, पहला चीज़ तो लगभग 1300 से 1325 मिलीलीटर वर्षा होती है। तो ये तो ठीक है। अब कथन कैसा दिया हुआ है कि छत्तीसगढ़ की जलवायु को तीन भागों में विभक्त किया गया है, तो ये तो सही है, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु, ये तो ठीक है। और छत्तीसगढ़ में जो शीतकालीन वर्षा है पश्चिमी विक्षोभ के कारण होता है, जिसको पश्चिमी गर्त भी बोला जाता है। तो दोनों कथन सत्य है। तो इसका answer क्या है? ऑप्शन नंबर डी ए। और कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट को भी इसमें जोड़ लेते हैं। देखो, शीतकालीन वर्षा पश्चिमी गर्त के कारण होता है, समझ गए। छत्तीसगढ़ का सबसे ठंडा प्रदेश या न्यूनतम तापमान वाला क्षेत्र है अंबिकापुर, अंबिकापुर।
पहला क्वेश्चन। दूसरा, औसत अति निम्न ताप वाला क्षेत्र जसपुर है। औसत रूप से अगर देखें सबसे कम ताप वाला, तापमान वाला क्षेत्र जसपुर है। और अधिक तापमान, तापमान वाला, तापमान, औसत तापमान वाला क्षेत्र ये हो जाएगा आपका रायगढ़, रायगढ़, ठीक है। और सर्वाधिक ठंडा वाला अभी जो सितंबर चल रहा है ना, दिसंबर, सर्वाधिक ठंडा रहता है। और सबसे गर्म स्थल जांजगीर चांपा, तो इसको आप ध्यान में रखना। ठीक है, अगला कथन देखते हैं। देखो छत्तीसगढ़ के वर्षा अगर वितरण की बात करें तो चार भागों में डिवाइड किया गया, अधिकतम, अधिक, ठीक है, अधिकतम, अधिक, मध्य और न्यूनतम, ठीक, न्यूनतम। अधिकतम में 1500 प्लस, अधिक में 1400 से 1500, न्यूनतम में मतलब मध्य में 1300 से 1400, 1300 से 1400 और न्यूनतम में 1300 से कम। तो कथन दिया है कि अधिकतम 1500 मिलीलीटर से अधिक होता है, ये तो सही है। न्यूनतम 1300 से कम होता है, ये भी सही। तो कथन दोनों सही है। अगला प्रश्न, प्रदेश का औसत, औसत वार्षिक वर्षा चौदह अट्ठारह दशमलव दो मिलीलीटर है। और दूसरा कथन दिया है हसदो अरपा नदियों में निचली घाटियों में अधिक वर्षा होती है। जब थोड़ा फैक्ट के बारे में देखते हैं ना तो ये कथन तो सही हो जाएगा कि औसत वार्षिक वर्षा चौदह अट्ठारह है, मोटा मोटा इसको लिया जाता है। लेकिन जो हसदेव और अरपा नदी वाला क्षेत्र है ना, अधिकतम वर्षा होता है उसकी घाटी में, ये कथन गलत है। तो इस हिसाब से इसका आंसर एक सही होगा और दूसरा गलत होगा। अच्छा, अगला प्रश्न, अरब सागर द्वारा छत्तीसगढ़ के मानसून की वर्षा होती है, पहला चीज, और फारस की खाड़ी द्वारा छत्तीसगढ़ में मानसून की वर्षा नहीं होती। तो आपको बताना है दोनों कथन के बारे में। देखिए, अगर आप मानसून की विभक्त करेंगे ना तो छत्तीसगढ़ में वर्षा का जो मुख्य कारण है वो बंगाल के खाड़ी से होता है। दक्षिण पश्चिम विक्षोभ के कारण, मानसून के कारण ये प्रवेश करता है अरब सागर से, दो शाखाओं में बढ़ जाता है, एक शाखा रहता है बंगाल की खाड़ी और एक होता है अरब सागर। तो छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा होता है बंगाल की खाड़ी के कारण। पर ऐसा नहीं है कि अरब सागर से यहाँ वर्षा नहीं होता, होता है। बंगाल की खाड़ी से अगर नब्बे परसेंट होगा ना तो अरब सागर से दस परसेंट होगा। तो ये कथन तो सही है, ये कथन तो सही है। और दूसरा कथन, फारस की खाड़ी के द्वारा छत्तीसगढ़ में मानसून नहीं होता, हाँ ये सही है, ये भी सही है, किसके कारण नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर एक सत्य है और दूसरा गलत है। अगला, छत्तीसगढ़ की जलवायु सामान्यता कैसी है बताना है। देखिए छत्तीसगढ़ की जो जलवायु है, आप पेंस में लिखते हैं ना तब आपको समझ आएगा। छत्तीसगढ़ की जलवायु मौसम आधारित है, ये तो कथन सही है। उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाया जाता है, ये भी सही है। छत्तीसगढ़ की जलवायु जो है गर्म और आर्द्र, जिसको बोलते हैं शुष्क उपार्द्र, तो ये भी सही है। तो कथन एक दो तीन तीनों सही है, तो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी।
अगला कौन सा कथन सही है बताना छत्तीसगढ़ के जलवायु के परिप्रेक्ष्य में। तो इसका मैं आपको सीधा आंसर बता दूं, इसका आंसर है छत्तीसगढ़ में मानसून बंगाल की खाड़ी से होता है नब्बे परसेंट और दस परसेंट अरब की खाड़ी से। तो इसका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ में सही विकल्प के बारे में बताना है। छत्तीसगढ़ में वर्षा का सही विकल्प नहीं, एक्चुअल में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। छत्तीसगढ़ में वर्षा का वितरण पर्वतों की स्थिति के कारण होता है, तो ये सही है, होता है, क्योंकि यहाँ पर छत्तीसगढ़ जितना पठारी प्रदेश है ना, तो वर्षा का कहीं ज़्यादा वर्षा होना कहीं कम वर्षा होना एक तो कारण है ये। छत्तीसगढ़ में वर्षा का वितरण पर्वतों की स्थिति के कारण नहीं होता, तो ये गलत है, बिल्कुल नहीं होता वाला शब्द ही नहीं है। तो ऑप्शन नंबर दो गलत है, एक सही है, तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी। छत्तीसगढ़ का अधिकांश वर्षा मानसून किस शाखा से प्राप्त होता है? अरब सागरी, उत्तरी पूर्वी मानसूनी, उष्णकटिबंधीय या चक्रवात? आप इसको बताइए। देखिए एक्चुअल में ना ये तीनों जो ऑप्शन दिया है ना वो गलत है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में जो वर्षा होती है ना दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण होता है, दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी। ओके, सुमिलित करना है। देखो थोड़ा अगर डिटेल से पढ़े होंगे, फिर से मैं बोल रहा हूँ, थोड़ा डिटेल से पढ़े होंगे, थोड़ा अगर कॉन्सेप्ट याद होगा तो इसका आंसर आप बना सकते हैं। महानदी अपवाह तंत्र लगभग सत्तर दशमलव चार लाख चार तीन हजार वर्ग किलोमीटर को कवर करता है। बिल्कुल सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, लगभग छप्पन परसेंट में ये फैला हुआ है, तो ये कथन तो सही हुआ। गोदावरी अपवाह तंत्र अट्ठारह दशमलव सात आठ हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, तो बोल सकते हैं दूसरे नंबर में सबसे बड़ा है। तो इसका अगर मैं बात करूँ लगभग अट्ठाईस प्रतिशत में फैला हुआ है, तो इसका आंसर ये होना चाहिए। लेकिन एक्चुअली मैं बता दूँ जो गोदावरी अपवाह तंत्र है ना वो वो ना उन छत्तीस हजार चौवन फोर नाइन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, तो ये कथन तो गलत हुआ, बी। ओके, ब्रह्माणी अपवाह तंत्र लगभग देखिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है, मेरे को समझ में थोड़ा दिक्कत आ रहा है, क्योंकि इसका जो एक्चुअल डाटा है ना, छत्तीसगढ़ में जल अपवाह तंत्र के दृष्टिकोण से पांच भागों में विभक्त किया गया है। एक महानदी अपवाह तंत्र, महानदी, तो महानदी अपवाह तंत्र का कुल जो क्षेत्रफल में फैला है ना सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर, इतना आपको ध्यान में रखना है। दूसरा गोदावरी अपवाह तंत्र, गोदावरी गोदावरी अपवाह तंत्र फैला हुआ है छत्तीस हजार वर्ग किलोमीटर में, ठीक, और कितना प्रतिशत कवर करता है, अट्ठाईस प्रतिशत, अट्ठाईस प्रतिशत। तीसरा देखते हैं सोन नदी अपवाह तंत्र। सोन नदी अपवाह तंत्र लगभग अट्ठारह दशमलव सात सॉरी अट्ठारह हजार अट्ठारह हजार वर्ग किलोमीटर में फैला है सोन नदी अपवाह तंत्र, जो प्रदेश में लगभग तेरह प्रतिशत क्षेत्र को कवर करता है। और ब्रह्माणी अपवाह तंत्र के बारे में बात करूँ, ब्रह्माणी तो ब्रह्माणी अपवाह तंत्र फैला हुआ है एक हज़ार चौदह सौ, चौदह सौ किलोमीटर के आसपास, ठीक है, और ये एक परसेंट को कवर करता है। और लास्ट बताऊंगा ना नर्मदा अपवाह तंत्र, नर्मदा अपवाह तंत्र, तो ये फैला हुआ है सात सौ पचास वर्ग किलोमीटर में, जो पॉइंट फाइव मतलब लगभग आधा परसेंट से ज़्यादा क्षेत्र को कवर करता है। तो इस प्रकार से इसको डिवाइड कर सकते हैं। बाकी इसका आंसर थोड़ा कंफ्यूजन है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से कोरिया जिले का शीतगृह को माना जाता है, तो ये अकुरी नाला, ऑप्शन नंबर ए।